देश के अधिकांस राजियों से मांसून की विधाई हो चुकी है कुछ राजियों में हलकी ठंड़क ने दस्तक भी दे दी है इसके बाबजूद पश्चमी विछोब में आये बदलाव के कारण देश में मौसम का बिजाज बदलने बाला है मौसम विभाग ने आज से एउपी विहार समेत देश के कई राजियों में हलकी से मध्यम बारिस की संभाबना जताई है देश के कई राजियों में फिर से बारिस का दोर शुरू होने वाला है मौसम विभाग के अनुसार पश्चमी विच्छोब के शक्रिय होने से एक बार फिर हिमालये इलाकों में बारिस की संभाबना बन रही है इसके चलते 13 से 17 अक्टूबर के दोरान उत्राखंड हरियाना उत्तर प्रदेश और राजिस्थान के अलग-अलग हिस्सों में हलकी बारिस होने का अनुमान लगाया गया है वहीं जम्मू कस्मीर, बाल्टिस्तान, मुझफ्राबाद, हिमाचल और पंजाब के कुछ हिस्सों में मध्यम बारिस की संभाबना है मौसम विभाग ने पहाड़ी इलाकों में बरबारी और बारिस को लेकर अलर्ट जारी किया है उत्तरभारत के चार पहाड़ी राजियों में आने वाले दो से तीन दिनों में बारिस और बरबारी होगी इस दरान गरत के साथ बहुछारें पढ़ने की संभाबना है वहीं हिमाचल और जम्मू के कई इलाकों में मुजला धार बारिस और बरबारी की संभवना जताई गई है इसके लावा तमिलनाडू और पुडूचेरी के अलग-अलग हिस्सों में भारी बारिस होने के आसार हैं इन राजियों में 64.5 मिली मीटर से 115.5 मिली मीटर तक बारिस की संभवना है मौसम विभा के अनुसार केरल और माहे के अलग-अलग हिस्सों में 30-40 किलो मीटर परति घंटे की रपतार से हवाएं चलेंगी इन तूफानी हवाओं के साथ बहुचारे पढ़ने तथा बिजली गिरने की आशंका है मौसम विभाग ने उपी से मानसून के पूरी तरह से चले जाने का आईलान कर दिया है यहां दिन में तेज धूप के कारण उमस लोगों को परेशान करेगी सुभे शाम मौसम सुहबना रहेगा मौसम विभाग का कहना है कि राज में 15 अक्टूबर से गुलावी ठंड का आगाज हो जाएगा इसके लाबा बिहार जारकन 36 गड के कुछ और हिस्सों से दक्षन पस्चिम मानसून की विदाई के लिए परिस्थितियां अनकूल बनी हुई है वहीं पस्चिम बंगाल में गंगा के तटिये इलाकों और महराश्त से मानसून की लगभग विदाई होने का पूर्वा नुमान है खबरों का से सिला जारी रहेगा देखते रहिए जनपरबाद नमस्कार